नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूँ birds care and info YouTube channel पर। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपके कमेंट्स का जवाब दिया था, उसी में एक व्यूअर का कमेंट था कि Parrot को कौन-कौन सा खाना देने पर बीमारी दूर रहेगी और Parrot लंबे समय तक साथ रहेगा। मतलब कि हम अपने Parrot को क्या ऐसा फूड दें जिसको खाने से Parrot बिल्कुल भी बीमार ना हो और वो लंबे समय तक स्वस्थ और जीवित रहे। इसका जवाब मैं पिछले वीडियो में नहीं दे पाया था क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती। तो आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहे और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप अपने Parrot को हेल्दी देखना चाहते हैं, एक्टिव देखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका Parrot लंबे समय तक लाइफ स्पेंड करे। नॉर्मली कैप्टिव पैरोट्स 25 टू 30 इयर्स तक लाइफ स्पेंड करते हैं, बट आप इनकी अच्छे से केयर करोगे, डाइट को मेंटेन रखोगे तो वो अप टू 40 इयर्स तक भी जी सकते हैं। बट इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा और Parrot के खाने पीने का भी खास ध्यान रखना होगा। तो Parrot को क्या ऐसा फूड दे जिसको खाने से वो बीमार ना के बराबर हो। तो इस लिस्ट में नंबर वन पर आता है स्प्राउट्स। इसमें आप काला चना, हरा मूंग को रात में पानी में भिगो दें और अगले मॉर्निंग में अच्छे से वॉश करके Parrot को खाने के लिए दे दीजिए। स्प्राउट्स Parrot के डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा है, साथ ही इसमें भरपूर प्रोटीन होता है जिसको खाने से Parrot हेल्दी बना रहेगा। स्प्राउट्स Parrot को डेली डाइट में दे सकते हैं, बट स्प्राउट्स उस टाइम पर नहीं देना है जब Parrot को लूज मोशन हो रहा हो। नॉर्मली आप स्प्राउट्स Parrot को डेली दे सकते हैं। अभी नंबर टू पर आता है एप्पल। एप्पल विटामिन सी का एक गुड सोर्स है। एप्पल खाने से Parrot का इम्यूनिटी स्ट्रांग रहता है, जिससे ये बीमार कम होते हैं। एप्पल Parrot के स्ट्रेस लेवल को भी कम करता है। साथ ही डॉक्टर का मानना है एप्पल लंबे समय तक जीने के लिए भी काफ़ी मदद करता है। एप्पल को भी आप Parrot को डेली डाइट में दे सकते हैं, बट एप्पल देते समय आपको एक चीज़ का खास ध्यान रखना है, Parrot को एप्पल देने से पहले एप्पल का सीड निकाल लेना है, क्योंकि एप्पल सीड में साइनाइड टॉक्सिक होता है जो कि Parrot के लिए जानलेवा है। अभी नंबर थ्री पर आता है कैरोट। एक डिसीज़ है जो कि Parrot को बहुत जल्दी हो जाता है और वो है आई डिसीज़। तो कैरोट इस डिसीज़ से Parrot को दूर रखता है because carrot eyes के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। साथ ही कैरोट खाने से Parrot का फेदर क्वालिटी को इम्प्रूव करता है। कैरोट वीक में दो या तीन दिन Parrot को देनी है। अभी नंबर फोर पर आता है गुआवा। गुआवा Parrot का मोस्ट फेवरेट फ्रूट है, स्पेशली इंडियन पैरोट्स का। इंडियन Parrot इसे बड़े चाव से खाते हैं।
Parrot guava का सीड खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। गुआवा खाने से Parrot का इम्यूनिटी स्ट्रांग रहता है, साथ ही ये Parrot के ब्लड शुगर लेवल को भी मेंटेन रखता है। गुआवा Parrot के लिए एंटी स्ट्रेस का भी काम करता है। इसे आप Parrot को डेली डाइट में दे सकते हैं। अभी नंबर फाइव पर आता है पपाया। पपाया खाने से Parrot में होने वाली हार्ट डिसीज़ के चांस के को रिड्यूस करता है। पपाया सीड Parrot के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पपाया सीड Parrot के लिए नेचुरल डिवॉर्मर का काम करता है। अगर आप Deworming के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। बट पपाया Parrot को देते समय एक बात का आपको खास ध्यान रखना है, पपाया Parrot को देने से पहले इसका छिलका निकाल कर अलग कर लेना है, क्योंकि कई बार पपीते के छिलके से Parrot को एलर्जी भी हो जाता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अभी नंबर सिक्स पर आता है चिली। Parrot मिर्च को बड़े चाव से खाते हैं और ये उतना ही फ़ायदेमंद है Parrot के लिए। चिली खाने से Parrot का वोकल कॉर्ड खुलता है, जिससे कि उसकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर निकलती है। चिली नेचुरल पेन किलर का भी काम करता है। ये Parrot के बॉडी टिश्यूज़ को रिपेयर कर नेचुरली हील करता है। चिली में विटामिन ए पाया जाता है, जो कि Parrot की ग्रोथ में हेल्प करता है। साथ ही ये फेदर क्वालिटी को भी इम्प्रूव करता है। इसे आप डेली मॉर्निंग में दे सकते हैं। अभी नंबर सेवन पर आता है मिक्स सीड। बहुत से लोग अपने Parrot को मिक्स सीड नहीं देते हैं, जो उनके घर में होता है वही देते हैं। बट मिक्स सीड बहुत इंपॉर्टेंट है Parrot के लिए। बेस्ट सीड मिक्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चेक कर लेना। दूसरी चीज़, अगर आप जानना चाहते हैं Parrot को पूरे दिन में कब कब और क्या खाना देना चाहिए, तो इस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके अलावा कुछ ऐसे भी फूड है जो कि Parrot के लिए हार्मफुल है, जिसको अगर आप Parrot को देते हैं तो उसकी डेथ भी हो सकती है। इस टॉपिक पर भी मैंने एक वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर रखा है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया Parrot को क्या ऐसा फूड दे जिससे कि वो बीमार ना हो और लंबे समय तक लाइफ स्पेंड करे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज के वीडियो को हम यहीं पे बाइंड अप करते हैं।